हेलो बच्चों, आज हम DOE की तरफ से जो हमें support material मिलता है क्लास नाइन्थ mathematics, इसका चैप्टर नंबर 12 करेंगे, जिसमें आज हम क्वेश्चन नंबर 31 टू 35 करेंगे। इसके पहले के क्वेश्चन हम अपने पहली वीडियो में कर चुके हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 32। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 32 से करेंगे आज हम, ठीक है। 31 से नहीं, 31 तक हमने अपनी लास्ट वीडियो में कर लिए, 32 से करेंगे, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 32 है हमारे पास। If S minus A is equals to 5 centimeter, S minus B is equal to 10 centimeter, S minus C is equal to 1 centimeter. Find A, B and C, where A, B and C are the sides of triangle. देखो आपको क्या है यहाँ पर S minus A, S minus B और S minus C दे रखा है और आपसे कह रहा है A B C आपको फाइंड करना है। और ये A B C है क्या, ये ट्रायंगल के साइड्स हैं और कुछ नहीं है, ठीक है। एक बार हिंदी मीडियम वालों के लिए देखते हैं। एक त्रिभुज की भुजाएं A, B तथा C हैं। यदि S माइनस ए 5 है, S माइनस बी 10 है और S माइनस सी 1 है, एक हो तो A, B तथा C का मान ज्ञात कीजिए। वही चीज़ें आपको यहाँ पर बता रखी है कि A, B और C आपके पास ये तीन भुजाएं दे रखी हैं एक त्रिभुज की, ठीक है। आपको इन तीनों का मान निकालना है। अगर आपको S माइनस ए दे रखा है, S माइनस बी दे रखा है और S माइनस सी दे रखा है तो ठीक है। तो देखिए सबसे पहली बात मुझको पता है कि ये A, B, C तीनों भुजाएं हैं एक त्रिभुज की। तो पहले मैं क्या करती हूँ, अपना अर्ध परिमाप या फिर सेमी पेरीमीटर निकाल लेती हूँ। वो मेरा होगा S is equal to A plus B plus C upon में 2, ठीक है। तो यहाँ से मैंने इस 2 को इधर ले आई, डिवाइड का है तो मल्टीप्लाई का, तो ये हो गया मेरा A plus B plus C, इसको मैंने अपनी इक्वेशन 1 लिख लिया, ठीक है। यहाँ से मैंने A plus B plus C की वैल्यू निकाल ली, ठीक है। अब आपको क्या दिया हुआ है, आपको ये दिया हुआ है कि S माइनस ए जो है वो आपका 5 सेंटीमीटर है, ठीक है, ये 5 है, ठीक है। S माइनस बी जो है वो आपके पास 10 सेंटीमीटर है और S माइनस सी जो है वो आपके पास 1 सेंटीमीटर है। आप इसको इक्वेशन 2 मानो, इसको 3 मानो और इसको 4 मानो, ठीक है ना। अब आप क्या करो, 2 प्लस 3 प्लस 4 कर दो, इन तीनों को प्लस कर दो, तो कितना आएगा S minus A plus S minus B plus S minus C. Right hand side right hand side के साथ प्लस होगी और left hand side left hand side के साथ प्लस होगी, ठीक है ना। तो ये करके आपका यहाँ 16 आया, ठीक है। और S S S तीन बार लिखा है तो 3s आ गया, minus A minus B minus C S ही है, ठीक है। अब देखो मैंने क्या किया, इन तीनों में से माइनस कॉमन ले लिया, तो मेरे पास अंदर बचा A plus B plus C, ठीक है ना। जब मैं बाहर माइनस कॉमन लेती हूँ तो अंदर के साइन क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे, ठीक है। पी एस, अब यहाँ पर आपको A plus B plus C की वैल्यू पता है, आपने इक्वेशन 1 में ही निकाल ली थी, जो थी हमारे पास 2s, तो इस पूरे की जगह मैंने क्या किया, 2s लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ से मेरे s की वैल्यू आ गई 16, ठीक है। मैं यहाँ लिख देती हूँ, मैंने यूज किया इक्वेशन 1 को।
ठीक है, बस अब आपके पास एस की वैल्यू आ गई ना, अब आप यहाँ पर एस की वैल्यू रख दीजिए, ठीक है ना। देखो अगर मैं अपनी इक्वेशन टू देखूं तो वो थी मेरे पास S minus A is equal to five, इसका मतलब sixteen minus A is equal to five, तो यहाँ से मेरी ए की वैल्यू कितनी आई, sixteen minus five is equals to eleven centimetre, ठीक है। चलिए अब अपनी इक्वेशन थ्री देखते हैं हम। इक्वेशन थ्री थी मेरे पास S minus B is equals to ten, इसका मतलब sixteen minus B is equal to ten, तो यहाँ से मेरी बी की वैल्यू आ गई सिक्सटीन माइनस टेन, वो कितनी आई, फोर सॉरी सिक्स सेंटीमीटर। एक मिनट मैं यहाँ इसको सिक्स कर देती हूँ, तो वो मेरे पास आ गई सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। अब मैं अपनी इक्वेशन फोर लेती हूँ। इक्वेशन फोर थी मेरे पास S minus C is equal to one centimetre, S मेरे पास सिक्सटीन है minus C is equal to one centimetre, तो यहाँ से मेरे पास सी की वैल्यू कितनी आ गई, यहाँ से मेरे पास सी की वैल्यू आ गई फिफ्टीन सेंटीमीटर। और आपको क्या करना था क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में, ए बी और सी की वैल्यू ही निकालनी थी, तो ए की वैल्यू इलेवन आई, बी की वैल्यू सिक्स सेंटीमीटर आई और सी की वैल्यू फिफ्टीन सेंटीमीटर आई, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है हमारे पास। The ratio of between the sides of the triangle are three five seven and its perimeter is three hundred centimetre. Find the sides of the triangle. देखो आपको क्या दे रखा है, ट्रायंगल की जो साइड्स है ना उनकी रेशियो गिवन है थ्री फाइव और सेवन, मतलब आपको यहाँ लेंथ नहीं गिवन है, लेंथ रेशियो में गिवन है, सेंटीमीटर और मीटर में नहीं गिवन है, ठीक है। और पेरीमीटर भी आपको दे रखा है, आपको क्या करना है, उस ट्रायंगल की साइड्स निकालनी है, ठीक है ना। हिंदी मीडियम वालों के लिए देखते हैं, त्रिभुज की भुजाओं के मध्य अनुपात तीन पाँच सात हो, वह उसका परिमाप तीन सौ सेमी हो, तो त्रिभुज की तीनों भुजाओं की लंबाई ज्ञात कीजिए। आपको क्या है, एक त्रिभुज की तीनों भुजाएं दे तो रखी है लेकिन अनुपात में दे रखी है, ठीक है, उसका परिमाप भी आपको दे रखा है। अब आपको उस त्रिभुज की तीनों भुजाओं की लंबाई निकालनी है, ठीक है। तो हम इसको कैसे निकालेंगे, सबसे पहले हम यहाँ लेट कर लेते हैं। हमने यहाँ पर माना कि जो हमारी फर्स्ट साइड है, ठीक है, जो पहली भुजा है हमारी, वो है हमारी थ्री एक्स। आपको पता है जब भी रेशो में होता है तो एक्स या वाई आप कुछ भी एक वेरिएबल लेट करके करते हो, ठीक है। सेकेंड साइड जब हम लेंगे यहाँ पर, तो मतलब दूसरी भुजा जो हम लेंगे यहाँ पर, तो दूसरी भुजा मेरे पास यहाँ पर है फाइव एक्स, ठीक है। उसी तरीके से फिर मैंने अपनी तीसरी भुजा भी निकाल ली, थर्ड साइड, तो तीसरी भुजा मेरे पास आ जाएगी यहाँ पर सेवन एक्स, ठीक है ना। अब आपको पेरीमीटर दे रखा है, मतलब आपको परिमाप दे रखा है, ठीक है। कितना दे रखा है आपको परिमाप, परिमाप आपको थ्री हंड्रेड दे रखा है। तो परिमाप होता क्या है, A plus B plus C, ये मेरा ए मानती हूँ इसको पूरे को, इसको बी मानती हूँ और इसको सी मानती हूँ, ठीक है। तो 300 is equals to three x plus five x plus seven x, ठीक है। तो 300 इज इक्वल्स टू यहाँ पर मेरा कितना आएगा, जब मैं 300 इन सबको प्लस करूँगी तो वो आएगा मेरा फिफ्टीन एक्स। तो यहाँ से मेरा एक्स आ गया 300 अपॉन में 15, ठीक है ना। तो एक्स की वैल्यू मेरे पास निकल गई 20। अब मैं क्या करूँगी, अपने यहाँ से फर्स्ट साइड निकाल लूँगी क्योंकि मुझे अपने ट्राइंगल की साइड्स निकालनी है। वो थी मेरे पास थ्री एक्स, तो थ्री इंटू ट्वेंटी, तो फर्स्ट साइड मेरे पास आ गई सिक्सटी सेंटीमीटर, पहली भुजा। उसी तरीके से अब मैं अपने यहाँ पर सेकंड साइड निकालूंगी, दूसरी भुजा जो मेरे पास थी फाइव एक्स, तो फाइव इंटू ट्वेंटी, तो दूसरी भुजा मेरे पास आ गई कितनी, हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। अब मैं यहाँ पर अपनी तीसरी साइड निकालूंगी, तीसरी भुजा, तो वो मेरे पास थी सेवन एक्स, तो वो आएगी सेवन इंटू ट्वेंटी, ठीक है ना। तो कितनी आएगी, वो आएगी मेरी वन फोर्टी सेंटीमीटर। आपको तीनों भुजाएं निकालनी थी, ठीक है, इस क्वेश्चन में। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखते हैं अब हम अपना। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है मेरे पास, find the cost of fencing the ground in the form of triangle with side 16 metre, 12 metre and 18 metre. The rate of fencing is 25 per metre. देखो आपको क्या करना है, एक ग्राउंड है जो ट्रायंगल फॉर्म का है, उसकी साइड्स आपको गिवन है 16, 12 और 18, ठीक है। उसकी कॉस्ट ऑफ फेंसिंग आपको दे रखी है पर मीटर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। आपको बताना है उस पूरे जो ट्रायंगल के फॉर्म में ग्राउंड है उस पर टोटल कितनी कॉस्ट लगेगी उसको फेंस करने में, ठीक है। हिंदी मीडियम वालों के लिए देखते हैं, किसी त्रिभुजाकार मैदान की भुजाओं की माप 16 मीटर, 12 मीटर, 18 मीटर है। उस मैदान के तीनों तरफ रुपीस पच्चीस पच्चीस प्रति मीटर की दर से बाड़ लगाने का खर्चा ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो वही चीज़ है, आपको एक त्रिभुजाकार मैदान दे रखा है, मतलब मैदान किस आकार का है, त्रिभुज के आकार का है, ठीक है, जिसकी आपको तीनों भुजाएं दे रखी हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, उस मैदान में बाड़ लगाने का खर्चा बताना है, ठीक है। पत, आ, मतलब पर मीटर, प्रति मीटर आपको दे रखा है पच्चीस रुपये, तो आपको ये बताना है कि आपका टोटल खर्चा कितना होगा, ठीक है ना। तो देखो हम क्या करते हैं, सबसे पहली बात यहाँ मुझे जो तीन भुजाएं दे रखी हैं इसको मैं लेट कर लेती हूँ। तो मैंने माना कि मैंने ए अपना 16 मीटर मान लिया, मैंने बी अपना 12 मीटर मान लिया और मैंने सी अपना 18 मीटर मान लिया, ठीक है। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, यहाँ लिखा है 25 पर मीटर, ठीक है। तो आप एक चीज़ ध्यान दीजिए, यहाँ पर जब पर मीटर होता है ना तो हमेशा हम पेरीमीटर निकालते हैं, और जब पर स्क्वायर मीटर होता है तो हम एरिया निकालेंगे, ठीक है। इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो पेरीमीटर मैं निकालूंगी तो मेरा कितना आएगा, पेरीमीटर मतलब परिमाप।
तो मेरा परिमाप कितना आएगा यहाँ पर? Sixteen plus twelve plus eighteen, A plus B plus C होता है, ठीक है। तो जब मैं इन सबको प्लस करूंगी तो मेरा आएगा फोर्टी सिक्स मीटर। तो चलो परिमाप तो मेरा आ गया। अब मुझे कॉस्ट ऑफ फेंसिंग दे रखा है, वो कितना दे रखा है? वन मीटर की कॉस्ट मुझे दे रखी है ट्वेंटी फाइव रुपीज़, और मुझे कितने की निकालनी है? फोर्टी फाइव मीटर की, क्योंकि मेरा उसका पेरीमीटर जो ट्रायंगल की शेप का मेरे पास ग्राउंड था, त्रिभुजाकार मैदान जो था, उसका परिमाप मेरे पास फोर्टी सिक्स आया। तो फोर्टी सिक्स की कितनी होगी? तो ट्वेंटी फाइव इंटू फोर्टी सिक्स। जब एक मीटर में इतना खर्चा हो रहा है तो फोर्टी सिक्स मीटर में कितना खर्चा होगा? तो आप इसको इंटू कर दो तो आपको पता चल जाएगा। इसका मतलब उस पूरे मैदान में, पूरे ग्राउंड में जब आप फेंसिंग करोगे तो आपका कितना खर्चा आएगा? वन वन फाइव जीरो, ठीक है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। चलिए आज की क्लास का हम लास्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। पहले क्वेश्चन रीड कर लेते हैं हम। क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पर, find the area of isosceles triangle whose non-equal side are of 12 centimeter having the corresponding altitude 7.5 centimeter। देखो वो आपसे कह रहा है आपको एरिया निकालना है एक आइसोसेलेस ट्रायंगल का जिसकी नॉन इक्वल साइड वो आपको ट्वेल्व दे रखी है। आपको पता है ना आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो साइड्स इक्वल होती है, तो नॉन इक्वल साइड आपको एक ट्वेल्व दे रखी है, ठीक है, और एक कॉरस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड दे रखा है, ठीक है ना। एक बार हिंदी मीडियम वालों के लिए रीड करते हैं, फिर शुरू करेंगे अपना आंसर। समद्विबाहु त्रिभुज की असमान भुजा की लंबाई बारह सेमी है, यदि उसके संगत शीर्षलंब की ऊंचाई सात पॉइंट पाँच सेमी हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आपको एक समद्विबाहु त्रिभुज की क्या दे रखी है, एक असमान भुजा दे रखी है जो अलग है, ठीक है, और एक शीर्षलंब दे रखा है उसकी भी ऊंचाई आपको दे रखी है। आपको क्या करना है, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक त्रिभुज बना लेती हूँ। तो ये है मेरा त्रिभुज, ठीक है। यहाँ पर मैंने अपना ये एल्टीट्यूड शीर्षलंब बना दिया है, इसको मैंने नाम दे दिया ए बी सी। मैं मान लेती हूँ मेरी ये दोनों साइड्स जो हैं वो बराबर थी, ये दोनों भुजाएं, तो मुझे जो बराबर नहीं है वो दे रखी थी ट्वेल्व सेंटीमीटर, ठीक है। एल्टीट्यूड की मुझे दे रखी है सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो मैं अपना एरिया कैसे निकालूंगी, यहाँ पर area of triangle A B C, ठीक है, या फिर मैं ये लिखूं कि क्षेत्रफल किसका निकालना है, त्रिभुज ए बी सी का, ठीक है ना। तो वो कितना आएगा, half into base into height. Hindi medium वालों के लिए देखें तो हाफ इंटू आधार इंटू ऊंचाई, यही होता है ना, ठीक है। तो अब देखो बेस भी आपको पता है ट्वेल्व है और हाइट भी आपको पता है सेवन पॉइंट फाइव है। इस टू से इस ट्वेल्व को कट किया, सिक्स आया, six into seven point five आप कर दो। जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आएगा फोर्टी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये था आपका एरिया ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल, समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। तो ये थे आज के हमारे question, question number thirty two to thirty five. इसके आगे के क्वेश्चन अभी और हैं, वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.